Hello friends, welcome to back my YouTube channel Chandrapratap Academy. आज हम इस वीडियो के माध्यम से रस पढ़ेंगे। रस क्या है? रस काव्य की आत्मा है। रस काव्य की आत्मा है। काव्य के पढ़ने से, सुनने और देखने से जिस आनंद की अनुभूति होती है उसे रस कहते हैं। यानी रस काव्य की आत्मा है। काव्य की आत्मा किसे कहा जाता है? तो रस को कहा जाता है। काव्य के पढ़ने से, सुनने और देखने से जिस आनंद की अनुभूति होती है उसे रस कहते हैं। रस के अंग, रस के अंग चार होते हैं, यानी चार प्रकार के रस होते हैं, जिसमें पहला है पहला है स्थायी भाव, दूसरा विभाव, तीसरा अनुभाव और चौथा है संचारी भाव। यानी रस के अंग चार हैं, पहला है स्थायी भाव, विभाव, तीसरा अनुभाव और चौथा है संचारी भाव। रस दस प्रकार के होते हैं, यानी कि रस जो होते हैं तो दस प्रकार के होते हैं। रस दस प्रकार के होते हैं, जैसे रस के भेद और स्थायी भाव, यानी रस के भेद में रस दस प्रकार के होते हैं। रस के भेद और स्थायी भाव, यानी कि रस दस प्रकार के होते हैं और उनके स्थायी भाव क्या क्या हैं देखते हैं। पहला है श्रृंगार रस। श्रृंगार रस का स्थायी भाव क्या होता है? रति। श्रृंगार रस स्थायी भाव रति। दूसरा है हास्य रस का हास्य। तीसरा है करुण रस। करुण रस का स्थायी भाव शोक। वीर रस का उत्साह। रौद्र रस का क्रोध। फिर है भयानक रस तो भय। विभत्स रस का घृणा। अद्भुत रस यानी विस्मय। शांत रस का निवेद। वात्सल्य रस का वात्सल्य। यानी रस दस प्रकार के होते हैं। रस में जैसे पहला आपको श्रृंगार रस हो गया, हास्य रस, करुण रस, वीर रस, रौद्र रस, भयानक रस, वात्सल, विभत्स रस, अद्भुत रस, शांत रस और बासल रस। ये रस दस प्रकार के होते हैं। फिर उनके स्थायी भाव में जैसे राति, हास्य, शोक, उत्साह, क्रोध, भय, घृणा, विस्मय, निर्वेद, वात्सल्य। दोस्तों इस प्रकार से रस को रस हो गया। वीडियो पसंद आया तो Like, share और subscribe जरूर करिए। अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिए।
कमेंट करके बताइए। मेरा टेलीग्राम में चैनल है Chandra learn with CP sir के नाम से, उसको भी ज्वाइन करिए। सभी वीडियो का पीडीएफ उससे आप लोग टेलीग्राम से पाइए और अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिए वीडियो। थैंक यू दोस्तों।